आपने दुनिया का सबसे बड़ा जंगल अमेजन का नाम तो सुना होगा, अगर हम प्रिथवी की बात करें तो अमेजन का जंगल हमारी प्रिथवी का हार्ड है, means हमारी प्रिथवी का 20% oxygen अमेजन के जंगल से ही प्रोड्यूस होता है, आएए जानते हैं, अमेजन के जंगल के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट तो चलिए, हम लोग चलते हैं अमेजन के जंगल के शहर में, तो हमारी जर्नी स्टार्ट होती है, ये हमारा भारत वर्ष है, इसके आगे अरेबियंसी के बाद कुछ अफरीका के देश आ जाते हैं, इसके बाद जाता जाता ओशियन और इसके बाद आज जाएगा ब्राजील और ये आप जो देख सकते हैं ये है अमेजन के जंगल तो चलिए इस जंगल को अब करीब से जानते हैं अमेजन का जंगल एक नहीं बलकि 9 देशों में फैला हुआ है इसका सबसे बड़ा भाग ब्राजील में 60% पेरू में 13% कोलंबिया में 10% इसके बाद और भी 5 देशों में फैला हुआ है क्या आपको पता है अमेजन के जंगल में लगभग 4 अरब से भी ज्यादा पेड है और ये पेड इतने बड़े और घने हैं कि यहां की जमीन धूप के लिए भी तरस जाती है मीन्स सूर्य का कि कुलक्षेत्रफल लगभग 5.6 मिलियन स्क्वेर किलोमीटर है जो कि हमारे भारत देश के कुलक्षेत्रफल से भी ज्यादा है अब आप समझ सकते हैं कितना बड़ा जंगल है अमेजन का जंगल जो पूरी प्रिथवी का लगभग 4% हिस्सा में फैला हुआ है और क्या आपक पता है दुनिया की 20% नदियां अमेजन की नदी में जाकर मीलती है और बारिश के दिनों में जब इस नदी में पूरा पानी स्टोरेज हो जाता है तो कहीं कहीं नदी की चौड़ हाई इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि नदी के इस छोर से उस छोर का पता ही नहीं चलता है लगता है कि हम कोई ओशियन देख रहे हैं जिसका छोर पता ही नहीं चलता है क्या आपको पता है अमेजन के जंगल में लगभग 17,000 से भी ज्यादा केवल पेड़ की प्रजाती पाई जाती है क्या आपको पता है यहाँ पर 30,000 से भी ज्यादा केवल कीड़े की प्रजाती पाई जाती है और क्या आपको पता है अमेजन की नदी में 5000 से भी ज्यादा मचली की प्रजाती पाई जाती है और आपको यह बात जानकर आश्चर्य होगा कि इस जंगल में 3000 से भी ज्यादा केव स्पाइडर की प्रजाती पाई जाती है अब हम बात करते हैं अमेजन के जंगल में पाई जाने वाले कुछ खतरनाक जीव जन्तु की नंबर वन बुलेट एंट एक ऐसी चींटी है जो बहुत ही छोटी होती है लेकिन आपने चींटी तो बहुत सारी देखी होंगी लेकिन बहुत ही ज्यादा मुश्किल होता है इसके काट लेने से बहुत तेज बुखार भी आ जाता है इसलिए इससे बुलेट एंट चींटी कहा जाता है ये अमेजन के जंगल में बहुत ही ज्यादा मात्रा में पाया जाता है नंबर टू क्या आपको पता है अमेजन के जंगल मे लगभग 120 प्रकार के जहरीले मेंडग भी पाय जाते हैं चटक सुनहरी रंग के ये मेंडग देखने में तो बहुत ही आकरशक लगता है लेकिन एक मेंडग में लगभग 10 लोगों को मारने लायक जहर पाया जाता है ये कई कलर में पाया जाता है और ये बारिशों के दिनों में सबसे ज्यादा दिखाई देते हैं स्थानिय लोग या टुरिस्ट यहां जब घूमने जाते हैं तो यहां इस मेंडग को देखते ही बहुत दूर हो जाते हैं क्योंकि ये मेंडग बहुत ही ज्यादा जहरीला होता है नमबर थ्री एनाकॉंडा एनाकॉंडा सांप आपने हॉलिवूड मूवी में बहुत बार देखा होगा जिसमें एक ही जगह कई बड़े-बड़े सांप जंगलों में घूंते रहते हैं और इनसानों को डायरेक्ट ही निगल जाते हैं लेकिन रियलिटी में अमेजन के जंगल में इतना ज्यादा बड़ा एनाकॉंडा नहीं पाया जाता है अमेजन के जंगल में एनाकॉंडा सांप पाया जाता है लेकिन उसकी लंबाई लगभग 30 फिट से 40 फिट होती है क्या आपको पता है, अमेजन के जंगल में एक ऐसी नदी है, जिसका टेमपरेचर लगभग 110 डिग्री सेंटिग्रेड है, जिसमें कहीं कहीं पानी उबलता हुआ भी दिखाई देता है, यहां का पानी बहुत ही ज्यादा गर्म होता है, यहां के कुछ जंजाती लोग, अगर क अपसे खतरनाक जानवर, खूनी जगवार को माना जाता है, यह एक प्रकार का तेंदुआ, प्रजाती का जानवर है, जो बहुत ही फुर्तीला होता है, इनसानों से दूर रहता है, और यह जानवरों का ज्यादा शिकार करता है, नमबर सिक्स, क्या आपको पता है, अमेजन से दुगना वजन अपने पंजों में पकड़ कर उड़ सकता है जिसके कारण इसका फेवरेट शिकार बंदर माना जाता है और ये बड़े जानवरों के बच्चों का शिकार भी करता है ये बहुत ही खतरनाक होता है लेकिन ये प्रजाती अब धीरे-धीरे लुप्त हो रही है दोस्तों तो कैसा लगा आपको ये अमेजन का जंगल कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दे ताकि हमारे चैनल पे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सब्सक्राइब करें